नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है FASTERPLUS NEWS में। और आज चौरी चौरा नगर पंचायत में हम मौजूद हैं और हमारे साथ मौजूद हैं इस समय वार्ड संख्या 10 के सभासद प्रत्याशी चंदन निषाद जी। हम इनसे बात करेंगे और जानने का प्रयास करेंगे किन मुद्दों के साथ ये चुनावी तैयारी कर रहे हैं। बहुत बहुत स्वागत नेताजी, कैसे हैं?
पहला नंबर रामनगर राघोपुर का सब
जनता।
जनता को नमस्कार।
आ, चंदन जी, आप किस पद के उम्मीदवार हैं?
सभासद
सभासद, वार्ड संख्या 10 है।
वार्ड संख्या दस
आपके वार्ड का नाम क्या है?
रामनगर रा, राघोपुर।
अच्छा, रामनगर राघोपुर का ये वार्ड संख्या 10 है और चंदन जी उसके प्रत्याशी हैं। चंदन जी, आपने पढ़ाई कहाँ तक की है?
इंटर।
इंटर तक की है। अभी इस समय वर्तमान क्या कार्य करते हैं?
यही किसानी करते हैं हम।
अच्छा अच्छा, आ, इंटर पास होके आप अभी नौजवान हैं, आप नौकरी सेक्टर में न जाकर आप राजनीतिक क्षे- क्षेत्र में क्यों आ रहे हैं?
क्योंकि मेरे गाँव का विकास नहीं हुआ।
अच्छा अच्छा,
पहला नंबर रोड और नाली भी। पहले ग्राम सभा था अब नगर पंचायत में गया न नाली है न सड़क है।
जी।
इसे कराना है और पूरी गाँव की समस्या लेकर मैं उठाऊँ।
चलिए चंदन जी, बहुत ही अच्छी बात आपने बताया कि हम अपने गांव के विकास को लेकर चुनाव लड़ रहे हैं।
हाँ।
बहुत ही अच्छी सोच है आपकी। आ, बदल पाएंगे
जी जहाँ तक समस्या होगा मैं बदलने की कोशिश करूँगा।
क्या? इस नगर की समस्या को लेकर उच्च अधिकारी से आप लड़ पाएंगे?
एकदम लड़ेंगे। मेरे गाँव का समस्या है।
कहीं डर तो नहीं लगेगा आपको?
नहीं कहीं भी नहीं डर डर लगेगा हमें।
अच्छा, क्या क्या समस्या है आपको?
यहाँ पर नाली नहीं है। घर के आगे सब गड्ढा खन के अपना पानी गिराते हैं लोग।
जी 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 जी
नाली चाहिए हमें सड़क बनवाना है और उजड़ों को घर बसाना है आवास चाहिए और वृद्धा पेंशन और वृद्धा पेंशन हो गया और विधवा पेंशन ये सबको लेकर कराना है हमें।
जी आवास जी। बहुत ही अच्छे एजेंडे आप आपके हैं। आ, जनता आपकी बात समझ पा रही है? आप चूंकि नौजवान हैं, कहीं ऐसा तो नहीं जनता समझ रही है कि ये लड़का है नादान है?
नहीं जनता हमारे साथ है। जनता के कहने पे मैं लड़ रहा हूँ। पूरी जनता हमारे साथ है पूरी मैं जनता कोशिश कर रहे हैं लोग सब लोग करते रहेंगे।
राजनीतिक दौर में कब से हैं आप?
राजनीतिक द्वार में इसी
हाँ, यानी कि जब चुनाव आया तो आप राजनीतिक क्षेत्र में आ गए हैं, तो आ, अपनी बात जनता तक पहुंचा पा रहे हैं?
इसी समय से। हाँ हाँ। हाँ पूरी जनता जान रही है।
समझ रही है जनता?
हाँ जनता समझ रही है।
आप एक युवा हैं, तो युवाओं का कितना समर्थन मिल रहा है?
यहाँ से तो हम लोगों को पूरा मिल रहा है।
अच्छा अच्छा, युवा आपके साथ हैं?
हाँ युवा सब लोग हैं।
आ, देखा जाता है कि आपके पिताजी भी राजनीतिक दौर में रहे हैं और पूर्व में बीडीसी भी रहे हैं, तो उनका कुछ अ, कार्यों का फल आपके चुनाव में मिल पा रहा है?
हाँ। हाँ। एकदम मिल रहा है क्योंकि मेरे पापा पहले थे अब मैं हूँ। पापा काम कराए थे हम भी काम कराएँगे।
आ, कितना पैसा खर्च करने वाले हैं चुनाव में?
चुनाव में जनता के हिसाब से खर्चा होगा।
अच्छा अच्छा।
मान लीजिए अब कोई कितना भी खर्चा करे, हम अपने हिसाब से खर्चा करेंगे।
तभी कितना दस बीस पच्चीस?
मान लीजिए बीस पच्चीस तो खर्चा होना ही होना है।
जी जी जी। यानी कि समय के अनुसार ये भी बढ़ सकता है।
समय के अनुसार बढ़ेगा तो मान लीजिए बढ़ाना है उनको लोग कर्तव्य है। सबको लेकर चलेंगे हम, सबको लेकर चलेंगे, सबको ही लेकर चले रहते हैं।
आ, चुनाव जीतने के बाद कितना पैसा कमाने का इरादा है?
हमें कमाने के इरादा नहीं है, हमें अपने गाँव का विकास कराना है।
जी।
विकास के लिए मैं लड़ रहा हूँ, लड़ लड़ने के लिए प्रयास भी किया हूँ।
जी। चूँकि इतना पैसा खर्च करेंगे तो फिर कैसे कर, कमाएँगे?
मुझे कमाना नहीं है, विकास के लिए हमारे पास भगवान ने सब कुछ दिया है, सब कुछ मेरे पास है।
जी।
खुशी से मैं खर्चा कर दूँगा, जीतने के बाद मैं सबका विकास करूँगा। मुझे पैसा नहीं चाहिए किसी का।
जनता कहती है कि चुनाव के पहले नेताजी लोग सब इसी तरह बतियाते हैं, आप पे कैसे जनता भरोसा करे?
नहीं भैया, हमें ये नहीं करना है, मुझे अपने गाँव का विकास कराना है। मेरा क्यों गाँव की पिछड़ा हुआ है, हर गाँव से पिछड़ा हुआ है, नाली नहीं है, सड़क नहीं है और उजड़े हुए को घर नहीं है, आवास दिलाना हम लोग को।
यानी कि या यानी कि जुनून आपने बना लिया है कि किसी भी तरह से हमको अपने गांव का विकास कराना है, क्योंकि आपने झेल रखा है, शायद आपके वहाँ भी नाली की सुविधा नहीं है।
हाँ। नाली की सुविधा नहीं है, सड़क की सुविधा नहीं है, जाने आने में सबको कष्ट होता है, परेशानी होता है और गली गली में रोड में
एक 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 नेताजी एक भ्रांतियाँ चलती हैं, नेताजी लोग आरोप लगाते हैं लोगों पे, कहते हैं कि जनता को शाम को दारू और बोटी चाहिए।
नहीं, ये तो आज तक मैं नहीं किया हूँ ना करूँगा। मेरा कोशिश रहेगा कभी नहीं छूँगा, इसे लेकर हमें बहुत दूर रहते हैं।
यानी कि आप निष्पक्ष होकर जनता की सेवा करने के लिए उतारू हुए हैं।
हाँ।
और क्या संदेश देना चाहेंगे आने वाले छठ को लेकर जनता को?
छठ में सबको लेकर जाना है, सबको समझ करना है, शुभकामना मनाए अपना छठ पूजा को शुभकामना लेकर मनाएँ।
चुनाव को लेकर जनता से क्या अपील करना चाहेंगे?
जनता से यही हमें वोट देकर बारह से विजयी बना दें और उन लोगों का मैं विकास कराऊँगा सबको लेकर।
उनके हक अधिकार की लड़ाई लड़ लेंगे ना?
हाँ, आधिकारिक लड़ाई लड़ लेंगे, क्यों अपने गाँव का विकास कराना तो हमें लड़ना हमारा में कर्तव्य है।
बहुत ही अच्छी बात है, हम आपके इस हिम्मत को सम्मान करने की ज़रूरत है। और मैं आज हमारे साथ उपस्थित रहे हैं चंदन निषाद जी, जो वार्ड संख्या 10 के सभासद प्रत्याशी हैं। हम जनता से अपील करेंगे कि नेताजी कैसे हैं और नेताजी का चरित्र क्या है और चुनाव जीतने के बाद ये क्या करने वाले हैं, इनके लिए ज़रूर कमेंट बॉक्स में अपनी राय रखें और आप ऐसे प्रत्याशी को चुनें जो आपका प्रत्याशी आपके लिए कुछ कर सके और आपके क्षेत्र का, गांव का, नगर का विकास कर सके। तो आज हमारे साथ मौजूद रहे चंदन निषाद जी। तो देखते रहे FASTERPLUS NEWS, बने रहे। धन्यवाद।